इस वीडियो में आप जानेंगे हिंदू उत्तराधिकार से संबंधित कुछ प्रश्नों के बारे में। पहला प्रश्न है, पिता की संपत्ति और पैतृक संपत्ति में क्या अंतर होता है? देखिए, एक पुत्र के लिए, यहाँ पे मैंने एक पुत्र के लिए बताया कि एक पुत्र के नाते से एक पुत्र जैसे है तो उसकी पिता की संपत्ति और पैतृक संपत्ति में उसके हिसाब से क्या अंतर होगा। दूसरा जो है वो है कि पिता की संपत्ति में पुत्र को कब अधिकार नहीं मिलेगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन है वो है, क्या दान में या वसीयत में मिली संपत्ति पिता या मान लीजिए अन्य किसी व्यक्ति को अगर मान लीजिए दान में संपत्ति मिली है या वसीयत में संपत्ति मिली है तो क्या वह सह संपत्ति मानी जाएगी या पैतृक संपत्ति मानी जाएगी? लास्ट क्वेश्चन है, वो भी महत्वपूर्ण है, क्या पिता के हत्यारे को संपत्ति में हिस्सा नहीं मिलेगा या मिलेगा? बहुत ही अपवाद हैं इस क्वेश्चन पर, सबसे लास्ट वाले पे। चलिए इस वीडियो में पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। चलिए तो सबसे पहले जान लेते हैं कि पिता की संपत्ति और पैतृक संपत्ति में क्या अंतर होता है। तो देखिए यहाँ पे अगर आप कंफ्यूज हैं कि भाई पिता की संपत्ति और पैतृक संपत्ति में क्या अंतर होता है, तो बिल्कुल होता है। देखिए मान लीजिए आपके पिता हैं, ठीक है, तो जो उनको विरासत में संपत्ति मिली है वो तो हो गई पैतृक संपत्ति, और जो पिता ने स्वयं संपत्ति बनाई है वो होगी पिता की संपत्ति। यहाँ पर देखिए अधिकारों में भी बदलाव होते हैं। अब बात करेंगे भाई अधिकारों में क्या बदलाव होते हैं, तो देखिए एक बच्चा जो होता है वो जब भी अपने पिता के घर जन्म ले लेता है तो उसका जो भी पैतृक संपत्ति होती है, पिता की संपत्ति होती है, उसमें अधिकार हो जाता है, ठीक है। लेकिन कानूनी रूप से वो अधिकार जो है वो पैतृक संपत्ति में ले सकता है, ठीक है। पैतृक संपत्ति में पिता के अधिकार पुत्र के होने के कारण सीमित हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर बात करें भाई पिता की संपत्ति की, तो देखिए पिता की वह संपत्ति की बात कर रहे हैं जो पिता ने स्वयं कमाई है, जो अपनी कमाई से, अपने खुद कमाई से बनाई है जो संपत्ति, वो पिता की संपत्ति होती है। और पिता की संपत्ति में अगर पुत्र चाहे तो ज़बरदस्ती अधिकार नहीं ले सकता है, ठीक है। पिता की जो सह संपत्ति है उसमें ना पुत्र ज़बरदस्ती अधिकार ले सकता है, ना ही पुत्री ले सकती है। पिता अगर चाहे, जो पिता की संपत्ति है वह दान में दे सकता है, वह किसी भी व्यक्ति को वसीयत भी करा सकता है, ठीक है, सीधी सी बात है। दूसरा जो पैतृक संपत्ति होती है, अब देखिए यहाँ पर जो पैतृक संपत्ति है तो भाई वो तो पिता पिता ने अपने स्वयं बनाई नहीं है, ठीक है, पैतृक संपत्ति, तो वह जो भी पुत्र है वो पैतृक संपत्ति के लिए दावा भी कर सकता है। जैसे मान लीजिए उसकी शादी हो गई, वो वयस्क हो गया, तो पैतृक संपत्ति में वो हिस्सा भी ले सकता है, उसका बंटवारा भी करवा सकता है, ठीक है।
लेकिन पिता की, पिता ने जो अपने स्वयं संपत्ति बनाई है, तो अगर पिता का मन नहीं हुआ तो वो पुत्र को नहीं देगा, लेकिन पुत्र जो है वो पैतृक संपत्ति का हकदार है, वो जन्म से ही पैतृक संपत्ति का हकदार होता है। और भाई क्यों ना होए, क्योंकि पिता जो होता है भाई पैतृक संपत्ति जो है वो पिता को विरासत में मिली है, पिता का तो उसमें कुछ लगा नहीं है। अब भाई पिता से जब पिता को मिली है तो उसके बेटे जो होंगे उसे भी हिस्सा मिलेगा, ठीक है। अब बात करेंगे सेकंड पॉइंट पर। देखिए सेकंड पॉइंट को ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे सेकंड पॉइंट है वो है पिता की संपत्ति में पुत्र को कब अधिकार नहीं है। तो देखिए यहाँ पर मैं बता दूँ आपको, यदि मान लीजिए पिता की निर्वसीयत संपत्ति है, निर्वसीयत यानी कि जैसे मान लीजिए पिता किसी किसी भी व्यक्ति के पिताजी एक्सपायर हो जाते हैं और भी किसी भी किसी भी व्यक्ति को वसीयत करके नहीं गए, ठीक है, किसी विशेष व्यक्ति को वसीयत नहीं की उन्होंने भाई, तो निर्वसीयती संपत्ति होगी, निर्वसीयती छोड़ गए, ठीक है। तो निर्वसीयत संपत्ति जो है उसमें पिता का, जो भी पिता की निर्वसीयत संपत्ति है उसमें पुत्र का, पुत्री का, पिता की विधवा का, सभी का हिस्सा मिलेगा। अगर पिता जो है वो विशेष किसी व्यक्ति को, मान लीजिए उसके तीन पुत्र हैं और एक पुत्र को वसीयत कर गए, तो पिता की जो संपत्ति है वो उसी एक विशेष को पुत्र, विशेष पुत्र को मिलेगी जिसके नाम वसीयत की थी, ठीक है। हो सकता है वो पुत्री के नाम कर दें या हो सकता है किसी अन्य व्यक्ति को दान में दे दें या वसीयत कर दें, ठीक है। तो वहाँ पर पिता की संपत्ति में पुत्र को अधिकार नहीं मिलेगा, ठीक है। लास्ट में भी इस पर पॉइंट है, क्या हत्यारा पिता की संपत्ति में हिस्सा मिलेगा नहीं, ये भी पॉइंट इसमें जुड़ा है। चलिए वो लास्ट में उस पर डिस्कस करेंगे। जो अब थर्ड पॉइंट है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है।
देखिए, मैंने फर्स्ट पॉइंट में बताया था कि पिता की पिता की संपत्ति कौन सी है जो पिता ने स्वयं बनाई, ठीक है, अपनी कमाई से बनाई। लेकिन यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन में पूछा गया, क्या दान में या वसीयत में पिता को संपत्ति कोई दी गई है, कोई पिता को दान में या वसीयत में संपत्ति मिली है, तो क्या वह पिता की सह संपत्ति मानी जाएगी? तो देखिए यहाँ पर मैं बता दूँ कि अगर किसी भी पिता ने अगर संपत्ति जो है अपनी कमाई से बनाई हो, चाहे भाई बेईमानी करके संपत्ति बनाई हो, या उन्हें संपत्ति दान में मिली हो, या उनके नाम कोई वसीयत करके गया हो खास पिताजी के नाम, तो वह संपत्ति जो है वो पिताजी की सह संपत्ति मानी जाएगी, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे जब पिताजी की सह संपत्ति मानी जाएगी तो भाई पिताजी के स्पेशल अधिकार होंगे उस पर, ठीक है। वो जिसे चाहेंगे उसे देंगे, और अगर वो उनकी कोई मर्जी नहीं है तो वो निर्वसीयत ही छोड़ देंगे संपत्ति और सभी में बटेगी बराबर।
अब बात करेंगे सबसे लास्ट पॉइंट पर, क्या हत्यारे को पिता की संपत्ति में हिस्सा मिलेगा या नहीं मिलेगा। देखिए अगर मैं बात करूं हिंदू उत्तराधिकार 1956 की, तो जो भी ऐसा व्यक्ति, जो भी हत्यारा व्यक्ति है उसे उत्तराधिकार पाने से वंचित किया गया है, ठीक है। देखिए चाहे उसके पिता की संपत्ति में उत्तराधिकार मिल रहा हो, चाहे उसका पैतृक संपत्ति में उसे उत्तराधिकार मिल रहा हो, जो भी हत्यारा जो है उसे
जो भी उत्तराधिकार है तो उत्तराधिकार में जो भी उसे संपत्ति मिल रही है तो संपत्ति से वंचित किया गया है हिंदू उत्तराधिकार 1956 में। लेकिन अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश एवं भूमि व्यवस्था अधिनियम की, तो यहाँ पर उच्च इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने जमुना प्रसाद एवं रेवेन्यू बोर्ड के वाद में है निर्णय किया निर्णय किया है कि भूमि व्यवस्था अधिनियम के प्रावधान अनुसार मृतक की संपदा में उत्तराधिकार पाने से उसका हत्यारा वंचित नहीं किया जा सकता है। देखिए, अब आपको यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है कि हिंदू उत्तराधिकार 1956 में हत्यारे को उत्तराधिकार में हिस्सा नहीं मिलेगा, लेकिन जो उत्तर प्रदेश भूमि व्यवस्था अधिनियम है वहाँ पर जो हत्यारा जो है उसे उत्तराधिकार यानी कि संपत्ति में अधिकार दिया गया है। तो भाई दोनों विधियों में अलग-अलग नियम कैसे, तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए, जो कृषि की ज़मीन होती है, जो कृषि योग्य ज़मीन होती है जिस पर कृषि कार्य होते हैं, वहाँ पर लोकल लॉ लागू होते हैं। जो भी उस राज्य की भूमि विधियाँ होती हैं वो लागू होती हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए आप मध्य प्रदेश से हैं या मान लीजिए कोई बिहार से है, कोई उत्तर प्रदेश से है, तो वहाँ की कृषि भूमि पर जो वहाँ की भूमि विधियाँ होंगी, जिन्हें हम लोकल लॉ भी कह सकते हैं, जो वहाँ की भूमि विधियाँ होंगी वहाँ पर लागू होंगी। ठीक है, लेकिन जो हिंदू उत्तराधिकार 1956 2005 में संशोधन हुआ, वहाँ पर ये हेडलाइन, ये बात जो है मेंशन की गई है कि उन भूमि विधियों में यदि कोई ऐसा नियम है जो एक पुत्र और पुत्री में विभेद उत्पन्न करता है तो ऐसे जो भी नियम हैं वो शून्य होंगे। ठीक है, तो ये बात भी मेंशन की गई है। दोस्तों, यदि आपका और भी कोई संपत्ति के मामले या मान लीजिए कोई भी कानून से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य कर सकते हैं। और यदि आप इसी प्रकार के और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में कई महत्वपूर्ण वीडियो की लिंक दी गई है, आप और भी महत्वपूर्ण वीडियो देख सकते हैं और वीडियो को लाइक करें।